Hello and welcome to my YouTube channel CodewithAnas. तो ये हमारी css tutorial से रिलेटेड आज 19 वीडियो है। इससे पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था गाइस css आइकन्स प्रॉपर्टी के बारे में, आइकन्स को किस तरीके से हम लगाते हैं। तो इस वीडियो tutorial में हम पढ़ेंगे css list style के बारे में कि लिस्ट स्टाइल क्या होती है css के अंदर। अगर आपको पता हो तो HTML के अंदर दो लिस्ट होती हैं, एक होती है ऑर्डर लिस्ट और एक अनऑर्डर लिस्ट। तो अनऑर्डर और ऑर्डर लिस्ट को स्टाइलिंग करने के लिए हमारे पास css के अंदर काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, तो उन प्रॉपर्टीज़ को हम इस वीडियो tutorial में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जान लेते हैं वो कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो ये हमारे पास कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं जैसे CSS list style properties. तो सबसे पहले हमारे पास है list style image, list style position, list style type और लिस्ट स्टाइल। तो इमेज अगर हमें, जैसे आप देख रहे हैं ये एक इमेज लगी हुई है हमारे पास लिस्ट के अंदर, तो इस तरीके से हम आइकन्स लगा सकते हैं, आइकन्स की इमेज लगा सकते हैं। किसके ज़रिए? लिस्ट स्टाइल इमेज के ज़रिए। और उसकी पोजीशन भी हम डिफाइन कर सकते हैं, आउटसाइड या इनसाइड। लिस्ट स्टाइल पोजीशन के बाद दो वैल्यू होती हैं, जैसे इनसाइड और आउटसाइड। तो लिस्ट स्टाइल के हम टाइप डिफाइन कर सकते हैं, जैसे सर्कल, या अगर ऑर्डर लिस्ट में है तो उसकी हम अपर केस लोअर केस कुछ इस तरीके से। और अगर इन तीनों प्रॉपर्टीज़ को हमें साथ यूज़ करना है तो उसके लिए हम एक ही बार लेंगे सिर्फ लिस्ट स्टाइल। तो प्रैक्टिकली करके जानेंगे इसको ताकि हमें सही से समझ आए। तो VS Code के अंदर आ जाएंगे। VS Code के अंदर आकर यहाँ हमने एक फोल्डर बना रखा है css tutorial, और उसी फोल्डर के अंदर हमने दो फाइल बना रखी है, एक index.html और style.css। और हमारे पास एक इमेज भी है इसी फोल्डर के अंदर जो कि है star one dot P N G नाम से। और ये हमारे पास दोनों फाइल ओपन की रखी है हमने, और इसी index.html file के अंदर हमने दिया हुआ है, लिंक दिया हुआ है css का, और बॉडी टैग के अंदर हमने लिस्ट बनाई हुई है, अनऑर्डर लिस्ट और ऑर्डर लिस्ट, और हमने इसको प्रिंट करा हुआ है। आपको पता है अनऑर्डर और ऑर्डर लिस्ट क्या होती है, अगर आपको नहीं पता तो मैंने वीडियो बना रखी है ऑलरेडी, इसको आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फिर। तो आप देख रहे हैं जैसे हमने ऑर्डर अनऑर्डर लिस्ट बना रखी है और ऑर्डर लिस्ट बना रखी है, जो कि दोनों हमने प्रिंट करवाई हुई है राइट क्लिक करके ओपन विथ लाइव सर्वर करके। तो अब इस पर हम करेंगे स्टाइलिंग। तो सिंपली हम आएंगे स्टाइल के अंदर और इधर हम लगाएंगे यूएल। तो अगर आपने स्टाइलिंग करनी है लिस्ट की तो आपने एल आई नहीं लेना, आपने यूएल लेना है। तो सिंपली लगाएंगे यूएल, और सबसे पहले हमारे पास कौन सी प्रॉपर्टी है, लिस्ट इमेज। तो सबसे पहले हम लगाएंगे लिस्ट स्टाइल टाइप। तो इधर लगाएंगे हम लिस्ट स्टाइल टाइप, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट हमारी जो लिस्ट स्टाइल बुलेट फॉर्म जो आ रही है तो ये डिस्क है। बाय डिफ़ॉल्ट जो शेप होती है वो डिस्क होती है, तो डिस्क को हम काट के इधर कर देंगे सर्कल और कंट्रोल एस करेंगे। तो आप देखें अब ये जो हमारे पास जो स्टाइल है वो सर्कल फॉर्म में आ गई। और नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारे पास इसी के अंदर वो होती है स्क्वायर। तो सिंपली स्क्वायर लगा लेंगे हम।
और ये आ गया हमारे पास स्क्वायर और कंट्रोल एस करेंगे तो ये आ गया हमारे पास शेप स्क्वायर फॉर्म में। और अगर हमें नहीं लगानी तो सिंपली इसको हम कर देंगे नन और कंट्रोल एस करेंगे तो ये हट जाएगी। तो सिंपली इधर हम लगा देंगे सर्कल और सर्कल लगा देंगे और उसके बाद जो है हमारे पास जो प्रॉपर्टी है यूएल, तो यूएल के अंदर भी करेंगे तो सिंपली इसी को कॉपी कर लेंगे और नीचे इसको हम पेस्ट कर देते हैं और सिंपली यू को हटा के ओ एल कर देंगे। और तो list style type order list में जो है हम अलग तरीके से टाइप देते हैं, जैसे ये आप देख रहे हैं ऑर्डर में आ रही है, ऑर्डर फॉर्म में आ रही है वन टू थ्री करके। हम इसको ए बी सी डी में भी कर सकते हैं, A B C D capital lower में कुछ भी कर सकते हैं, रोमन में भी दे सकते हैं इसको हम। तो हम देंगे simply upper alpha. Upper alpha क्या होगा, कंट्रोल एस करेंगे तो ये कैपिटल ए बी सी डी में हमारे पास लिस्ट स्टाइल टाइप आ जाएगी। इसको अगर लोअर में देनी है, स्मॉल ए बी सी डी में देनी है तो सिंपली इसको काट के हम कर देंगे लोअर अल्फ़ा। तो लोअर अल्फ़ा कर देंगे तो ये लोअर ए बी सी डी में हमारे पास आ जाएगा। उसके बाद होती है हमारे पास रोमन में अगर हमें चाहिए तो सिंपली हम ले सकते हैं लोअर रोमन, कंट्रोल एस करेंगे तो ये लोअर रोमन में आ जाएगी। अगर अपर रोमन कर दें सिंपली अपर रोमन ले लेंगे और अपर रोमन करें कंट्रोल एस करें तो ये अपर रोमन में आ जाएगी। तो होप्स आपको समझ आया किस तरीके से हम लिस्ट स्टाइल टाइप को यूज़ करते हैं। तो अगली प्रॉपर्टी हमारे पास है इमेज की। तो सिंपली हम क्या करेंगे, लिस्ट स्टाइल ले लेंगे और लिस्ट स्टाइल लेंगे इमेज और उसके बाद हम देंगे यूआरएल और इस यूआरएल के अंदर हमने क्या देना है, इस यूआरएल के अंदर ही हम देंगे अपने इमेज का नाम जो कि हमने अपने फोल्डर के अंदर सेव कर रखी है star one dot P N G. तो सिंपली इधर मैं लूँगा star one dot P N G. तो simply star one dot P N G और इसको हम कर देंगे कंट्रोल एस। तो आप देख रहे हैं अब जो हमारे पास जो फॉर्म है बुलेट फॉर्म और वो हो गई हमारी इमेज आ गई, स्टार आ गई इधर। तो इस तरीके से हम इमेजेस लगा सकते हैं, अपने आइकन्स लगा सकते हैं, मल्टीपल आइकन्स इमेजेस लगा सकते हैं अपने लिस्ट के साथ। तो इस तरीके से हम यूज़ करते हैं लिस्ट इमेज को। होप तो आपको समझ आया हो किस तरीके से हम लिस्ट इमेज को यूज़ करते हैं। तो अगली प्रॉपर्टी हमारी, तो लिस्ट इमेज को हम सिर्फ जो है यूज़ कर सकते हैं अपने यूएल टैग के साथ। तो उसके बाद हम आ जाएंगे सिंपली पोजीशन। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमारी लिस्ट पोजीशन। तो सिंपली स्टाइल पोजीशन पे आएंगे। इसकी दो वैल्यू होती है, सिंपली इनसाइड और आउटसाइड। अगर मैं सिंपली इनसाइड दे दूं और कंट्रोल एस करूं तो ये थोड़ा इनसाइड पे हो जाएगा, थोड़ा आगे की तरफ आ जाएगा। और अगर आउटसाइड कर दूं, अगर आउटसाइड कर दें हम सिंपली तो ये थोड़ा अंदर की साइड पे आ जाएगा। तो इधर हम काट के सिंपली इसी को कॉपी कर लेंगे और कंट्रोल सी करके कंट्रोल we करेंगे और यहाँ हम आउटसाइड को हटा के इनसाइड अगर कर दें और कंट्रोल एस करें तो ये देखें जो हमारी ऑर्डर लिस्ट है, अनऑर्डर लिस्ट, वो है हमारी इनसाइड पे और जो हमारी जो ऑर्डर लिस्ट है वो है इनसाइड पे। अब इन सबको हम एक ही साथ किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, तो उसके लिए हमने सिंपली लेना है लिस्ट स्टाइल सिंपली लिस्ट स्टाइल लेंगे और इन तीनों इन जो प्रॉपर्टीज़ हैं सबसे पहले हम लेंगे इमेज, तो सिंपली लेंगे यूआरएल, कंट्रोल सी करेंगे और इधर हम पेस्ट कर देंगे यूआरएल को, और उसी के बाद हमने लेना है सिंपली इनसाइट, इनसाइट ले लेंगे और दे देंगे हम सिंपली इसको, और इन तीनों को हम ऊपर से काट देंगे और कंट्रोल एस करेंगे तो आप देखें बाय डिफ़ॉल्ट जो था वो सेम ही रहा, जस्ट हमने इसको शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी कर दिया है। तो इस तरीके से हम यूज़ करते हैं शॉर्ट एंड प्रॉपर्टी को। तो होप सो आपको सारी प्रॉपर्टीज समझ आई होंगी, list style image, list style position, list style type और लिस्ट स्टाइल। तो होप सो आपको समझ आया किस तरीके से हम प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करते हैं। तो इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।